superstar Salman Khan की upcoming film tiger 3 को लेकर काफी बज बना हुआ है। फैंस इस फिल्म का दिल थाम कर इंतजार कर रहे हैं। सलमान की tiger 3 Diwali के मौके पर सिनेमा घरों में आएगी। इसी बीच सलमान खान ने social media पर अपने फैंस के लिए एक मैसेज शेयर किया है। नमस्कार, मैं हूं सोनाली ठाकुर और आप देख रहे हैं live 24। सलमान खान और कटरीना कैफ ने सुबह अपने social media पर tiger 3 का टीजर आउट किया है। टीजर में सलमान खान उर्फ अविनाश सिंह राठौड़ खुद को गद्दार कहते नजर आ रहे हैं। उन्होंने 20 सालों तक एक रॉ और एजेंट के किरदार में देश की हिफाजत की, बदले में कुछ नहीं मांगा, लेकिन अब वे देशवासियों से अपना कैरेक्टर सर्टिफिकेट मांग रहे हैं। एक्शन ड्रामा से भरपूर इस फिल्म में सलमान खान और कटरीना कैफ साथ नजर आएंगे। यशराज बैनर के तहत बनी ये फिल्म 10 नवंबर को बड़े पर्दे पर रिलीज होगी। बता दें कि सलमान खान कटरीना कैफ के साथ फिल्म में इमरान हाशमी, रिद्धि डोगरा और आशुतोष राणा भी नजर आएंगे। अविनाश सिंह राठौर रॉ एजेंट के किरदार में सलमान खान जच रहे हैं। एक मिनट तैंतालीस सेकेंड के टीजर में भी देश के लिए 20 सालों की सेल्फलेस ड्यूटी के बदले कैरेक्टर सर्टिफिकेट मांगते नजर आ रहे हैं। उन्होंने अविनाश सिंह राठौर उर्फ टाइगर को गद्दार कहा। टाइगर सभी का दुश्मन नंबर 1 है। टीजर में उनके बेटे के साथ भी कुछ सीन्स नजर आए हैं। वे चाहते हैं कि भारत के लोग उनके बेटे को बताएं कि उनका पिता कौन था, गद्दार या देशभक्त। टीजर के एक्शन सीन्स में जब तक टाइगर मरा नहीं तब तक टाइगर हारा नहीं, इस बात को बखूबी दिखाया गया है। फिल्म इंडस्ट्री के ट्रेंड को देखते हुए ये कहा जा सकता है कि आजकल एक्शन फिल्मों को दर्शक काफी पसंद कर रहे हैं। फिर चाहे फिल्म पठान की बात करें या हाल ही में शाहरुख खान की रिलीज हुई फिल्म जवान की। ऐसे में तकरीबन 300 करोड़ के बजट में बनी इस फिल्म से बॉक्स ऑफिस पर अच्छी कमाई की उम्मीद लगाई जा सकती है। मनीष शर्मा ने इस फिल्म का डायरेक्शन किया है। खासतौर से Diwali के मौके पर इस फिल्म को रिलीज किया जा रहा है ताकि फिल्म बॉक्स ऑफिस पर भरपूर कमाई कर सके। कटरीना कैफ शादी के बाद सलमान खान के साथ पहली बार इस फिल्म में नजर आएंगी। टाइगर फिल्म के फ्रेंचाइजी में हमेशा से सलमान खान और कटरीना कैफ की जोड़ी ही मेकर्स ने रखी है। 2012 में आई एक था टाइगर ने बॉक्स ऑफिस पर बहुत अच्छा कलेक्शन किया था और सुपरहिट साबित हुई थी। फिर 2017 में रिलीज हुई टाइगर जिंदा है ने भी जबरदस्त कमाई की थी। ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि 6 साल बाद टाइगर फ्रेंचाइजी की फिल्म tiger 3 क्या कमाल दिखा पाती है।